हेलो फ्रेंज मैं मॉनिका आपके गार्नर दोस्त आज आपसे बात करूंगी यह देखिए यह मैंने ओनलाइन प्लांस मंगाए थे आपको दिखाए थे अब उनमें से एक प्लांट अभी मैंने रिपॉर्ट नहीं किया अब आप देखिए जैसे मैंने इसको यह रखा हुआ थ था पर है इस वह और है दो थी चलिए तब लूट हर था आज अब रिपॉर्ट करते हैं यह देखिए रिपॉर्ट करने के लिए इसको मैंने पानील दाल दिया और इसकी ये जो लाल मिट्टी है इसको हम हटा देंगे इसको मैंने मिट्टी में भीगो दिया इसको आप गंटा अकबर भादी में भीगो दिया क्योंकि हम ये मिट्टी बिल्कुशूकी थी अब हमने इसको पानी में डाल दिया है तो पाणी में डालने से क्या है यह मिट्टी सॉफ्ट हो गई है यह जादा तर मिट्टी इतर गई है अगर मैं इसको 1.5 घंटा भी होती तो ये सारी मिट्टी उतर जाती लेकिन अभी मैंने इसको 15 मिनट पहले भी होया और ये देखिए मैंने इसका root ball ऐसे अलग कर लिया थोड़ी थोड़ी मिट्टी लगी हुई है और ज्यादा तर मिट्टी मैंने इसमें से हटा दी ये देखिए अगर हो सके तो इस पानी में थोड़ा सा apsom salt भी ढाल सकते हैं जब इसको भी होते हैं मिट्टी में तो apsom salt भी रहते हैं अभी देखिए मैंने इसका ये हटा लिए थोड़ी बहुत अगर आप रहने दें तो रहने दे सकते हैं लेकिन क्योंकि यह प्लांट जो है वो ट्री बनने वाला प्लान्ट है भड़ा प्लांट फ्लार वाला प्लांट है केस्या फैमलीगी दो इसको इसमें से सारी हमने निकाल दी तो Ol. जो कोई फरक नहीं पड़ेगा निकाल देनी चाहिए अब मैंने किया今日 मे उसमें देखिए मैंने यह जो आपको उपर यह सारा दिखा है यह और थोड़ी सी खाट डाली है वर्मी कंपोस्ट और एक्चुली मिट्टी जो मैंने लिए ना सोयल मिक्चर वह अपने पुराने गमलों में से निकाल के लिए जो मेरे विंटर सीजनल प्लांस होते हैं यह देखिए विंटर सीजनल प्लांत है यह गमला खाली ऐसी पड़े हुए थे इन दोनों की मिट्टी लिए क्योंकि मिट्टी अच्छी थी पौदे बिमार नहीं थे इस गमलों के तो वह मिट्टी ली थी इसलिए मैंने इसमें खात थोड़ी एक्स्ट्रा मिला ही और यह जो आपको वाइट वाइट दिख रहा है यह मैंने इसमें एपसम सॉल्ट डाला है क्योंकि हमारा यह पौदा जो है वो नई जगा में जाएगा और इसकी मैंने मिट्टी निकालने के लिए तो इस पानी में ही थोड़ा सा इतना सा इतना सा एपसम सॉल्ट डाल दिया करें उससे आपका पौदा जो है वह वह ज्यादा अच्छा रहेगा मिट्टी में डालने से अब मैंने यह पौदे को यहां रख दिया है और इसमें मैं और मिट्टी कि देखिए थोड़ा सा यह सेंटर से इसको अब मैंने इसको अच्छी तरह से लेकिन जैसा मैंने आपको एक दिन पहले वीडियो बनाया था तो आपको बताया कि आप पुराने गमलों की मिट्टी तभी यूज़ कर सकते हैं जब उसमें जो पौदा था वो किसी बिमारी से नहीं मरा हुआ हो अगर फंगस या पैस्ट से मरा हुआ हो पौदा तो आप उस गमले की मिट्टी को फेग दें उसको आगे यूज़ने मेरे यह जो पुराने गमले थे इनकी मिट्टी जो थी बिल्कुल हैलडी थी इसलिए इनको मैंने इसमें यूज़ कर लिया तो अब मैं इसमें थोड़ी सी मिट्टी और डाल सकती हूं लेकिन अभी यह जू है यह वाली मिट्टी किया नं गमलों में जैसे मैंने बप्टुनिया लगाए थे जो भी पैंजि लगा थे उनकी जो नर्सरी के साथ मिट्टी आई थी क्योंकि जो मैं seasonal plant लगाती हूं उनके root ball को मैं disturb नहीं करती हूं यह बात आप ध्यान रखें कि जो आप seasonal plants लगाते हैं पैंजी, petunia, dog flower, renanculus उनके root ball को ज़्यादा disturb नहीं करना चाहिए उनकी क्योंकि वो tender plants होते हैं वो खराब होने का डर रहता है तो यह उनके root ball के मिटती है तो इसको मैं फेक देती हूं इसको देखिए अब हम पाटी लिए देते हैं अच्छी तरह से और अब हम इसकी पत्तियों पे बेबाएं जाएं क्योंकि क्या है कि यह पौदा जो है गर्मी में आज इसके ही थोड़ से मुर्जाए हुए हैं तो पानी देंगे तो पत्ते जो हैं वो डायरेक्ट भी अपनी सर्फेस से पानी अब्सॉर्ब करते हैं तो जब तक जड़ों से नीचे से पानी जाएगा तब तक यह पत्तों को हम डायरेक्ट पानी एक दिन मैं फोलियर एप्लिकेशन ऑफ खाद की बात करूंगी और मैं फोलियर ऐसे छुड़काओ करके भी वोदों पे खाद देती हूं वो जिस दिन बनाऊंगी तो उस दिन में गार्डिनिंग ब् और वो भी दिखाऊंगी कि मैं डायरेक्ट पत्तों पे खाद कैसे देती हूं तो फ्रेंड्स यह मैंने आपको आज रिपोर्टिंग दिखाई और ऐसे देखें मैं अपने हैंगिंग बास्केट्स को पानी देती हूं तो आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे ला ओके फ्रेंड्स बाई